नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। SPN9news में आज आप बात करेंगे congress पार्टी के बारे में, congress अध्यक्ष के बारे में, sonia ghandhi जी के बारे में, congress के महासचिव PriyankaGhandhi जी के बारे में और congress के पूर्व अध्यक्ष और मौजूदा सांसद rahul gandhi जी के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा अभी क्या आ गया है जो इन लोगों के लिए बात करना बेहद ज़रूरी है। ऐसा क्या ज़रूरत पड़ गई है जो अब congress अध्यक्ष पद को लेकर बातचीत करना होगा। ऐसा क्या सवाल है और क्या ज़रूरत हो गया या क्या महत्वपूर्ण हो गया है कि अब sonia ghandhi का जिक्र करना बेहद ज़रूरी है। और सबसे लाजमी सवाल और आखिरी सवाल है वो ये कि आखिर ऐसा क्या हो गया है कि congress पार्टी इतना कमज़ोर होती जा रही है। ऐसा क्या है कि congress में ही नाइतफाकी चल रही है, नेताओं के बीच असहमति चल रही है, वरिष्ठ से वरिष्ठ नेता एक दूसरे से खफा हो रहे हैं। तरह तरह के तमाम सवाल हैं। इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पहुंचाने की कोशिश करूंगा। आप अगर किसी सवाल से, किसी सवाल के जवाब से अगर आप सहमत ना हो तो आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं और अपना जवाब ज़रूर आप रखें ताकि उसको हम बेहतर कर पाएँ। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर जो मांग उठी है वो मांग ये उठी है कि congress के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi को फिर से अध्यक्ष बनाया जाए। अब सवाल ये है कि ऐसा क्या हुआ और क्यों हुआ कि उन, उन्होंने पहले तो इस्तीफा दिया, फिर अब उनको क्यों मांग उठ रही है कि वो फिर से अध्यक्ष बन जाए। ये बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब जानना हमारे और आपके लिए बेहद ज़रूरी है। तो आइए सबसे पहले आपको बताते हैं कि आप ये बाखूबी जानते हैं कि उन्होंने इस्तीफा क्यों दिया था। जिस तरह से 2019 के लोकसभा चुनाव में उनकी हार हुई अमेठी से, उसके बाद जो है वो लग, इस्तीफा दे दिए। उन्हें लगा कि हमने उस जिम्मेदारियों को नहीं निभाया जो उम्मीदें congress के पार्टी में नेता कार्यकर्ता के अलावा जो देश की जनता उनसे उम्मीदें कर रही थी उस पर वो खड़े नहीं उतरे, इस वजह से इस्तीफा दे दिया। लोगों को लगा कि जब वो अपनी सीट को नहीं बचा पाए तो लोगों की जिम्मेदारियों को कैसे निभाएंगे। एक सवाल ये रह गया था। उसके बाद उन्होंने इस्तीफा दिया, देश में बवाल मचा, हंगामा हुआ, तरह तरह की अफवाहें फैलाई गई, तरह तरह के सवाल उठे, congress पार्टी डूब गई, congress पार्टी ख़त्म हो गई, देश में विपक्ष खत्म हो गया, देश में विपक्ष का वजूद खत्म हो गया, तरह तरह के सवाल खड़े किए गए। लेकिन अब यूथ congress के जो नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, इनके जो नेता हैं, इन्होंने एक प्रस्ताव पास किया है। उस प्रस्ताव में क्या उठा है मांग, अब वो इस चीज़ को प्रस्ताव पास कराया गया है कि congress पार्टी के अध्यक्ष फिर से rahul gandhi को बनाना चाहिए। अब सवाल ये है कि अब फिर क्यों यूथ congress को ऐसा क्यों लगता है, क्यों क्या ज़रूरी पड़ गया कि rahul gandhi को ही अध्यक्ष बनाया जाए। तो आइए आपको समझाते हैं, और इसको समझना ही बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब आप समझेंगे तब आप रियलाइज़ कर पाएंगे कि क्यों मांग उठ रही है।
आज से ठीक एक महीना पहले से या एक या डेढ़ महीना पहले संसद का घेराव किया गया था यूथ congress की तरफ से, उसको मैं खुद कवर कर रहा था। मैंने वहां देखा कि हजारों लाखों की संख्या में यूथ congress आए, अलग अलग जिलों से, अलग अलग राज्यों से, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, राजस्थान, छत्तीसगढ़, यूपी, बिहार, इन तमाम जगहों से, पंजाब, वहाँ आए। बहुत बड़ा जो है जन, बहुत बड़ा संख्या में वहाँ congress के, यूथ congress के नेता कार्यकर्ता मौजूद थे। राहुल गांधी भी उसको जो है संबोधित करने के लिए आए, श्रीनिवास जी भी वहाँ पे मौजूद थे, दिग्विजय सिंह भी मौजूद थे। उन तमाम लोगों से ने जब बातचीत की, बताया, तो वहाँ पे एक जो चीज़ निकल कर आया वो ये कि राहुल गांधी जब संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि देश में जो बेरोजगारी है, महंगाई है, देश में जो पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, देश में जो मोदी सरकार की जो नीति है, जो रणनीति है अर्थव्यवस्था को लेकर, वो देश को बर्बाद करने वाली है। देश में जो मौजूदा सरकार है वो युवाओं को ख़त्म कर रही है, युवाओं के ताकत को ख़त्म कर रही है, युवाओं के हौसले को ख़त्म कर रहे हैं मोदी सरकार। congress, राहुल गांधी ने इतना ही नहीं, ये भी उन्होंने कहा कि आज देश में युवाओं के लिए सरकार नहीं है, युवा पे ध्यान देने के लिए सरकार नहीं है, सिर्फ सिर्फ युवा युवा को इस्तेमाल करने के लिए देश में आज सरकार है। तो राहुल गांधी ने तमाम तरह के आरोप लगाए मोदी सरकार पे। उसके बाद वहाँ युवाओं को लगा, वहाँ यूथ congress के नेताओं को लगा कि अगर कोई congress को जीवित कर सकता है, अगर कोई congress को फिर से जगा सकता है, तो वो राहुल गांधी से बेटर कोई नहीं है। शायद यही वजह है कि यूथ congress ने प्रस्ताव पास किया है और उन्हें लगता है कि congress पार्टी के अध्यक्ष अगर राहुल गांधी होते हैं तो फिर से वो congress पार्टी जाग जाएगी, जो फिर से उसका वजूद वो लौट आएगा जो वजूद पहले था। विपक्ष congress पार्टी की ताकत आ जाएगी, ये तब वही पार्टी हो जाएगी जो पहले से था। शायद यही वजह है कि उनको जो है मांग हो रही है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या राहुल गांधी तैयार होंगे? सवाल ये भी है कि क्या राहुल गांधी इस प्रस्ताव को देखा है उन्होंने, क्या उन्होंने बातचीत किया है? ये बहुत बड़ा सवाल है। तो जब तक राहुल गांधी की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आ जाती है, उनके तरफ से अगर कोई बयान नहीं आता है, तब तक तो ये जो यूथ congress ने प्रस्ताव पास किया है, ये सिर्फ एक पास ही रह जाएगा, ये एक सवाल बनकर रह जाएगा कि क्या राहुल गांधी फिर से अध्यक्ष बनेंगे। अब दूसरी ओर बात करते हैं, sonia ghandhi मौजूदा congress की अध्यक्ष हैं। तमाम तरह की अटकलें लगाए जा रहे हैं कि प्रशांत किशोर शायद congress पार्टी में शामिल हो जाएंगे। इसमें अगले वीडियो में मैं विस्तार से बात करूंगा प्रशांत किशोर क्या चाहते हैं, क्यों उनको लाना बेहद ज़रूरी है, क्या उनको कौन सा पद दिया जाएगा, किस पद को लेकर मारामारी चल रहा है, ये मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा प्रशांत किशोर को लेकर। लेकिन जहां तक राहुल गांधी की सवाल है तो ये सवाल रह जाएगा कि क्या वाकई में राहुल गांधी दोबारा अध्यक्ष बनेंगे, क्या वो जिम्मेदारियों को निभाएंगे, क्या वो congress की नैया पार करा पाएंगे, क्या विदेश में जो सवाल खड़े हो रहे हैं कि विपक्ष आज देश से खत्म हो गया, क्या इन सवालों का जवाब दे पाएंगे राहुल गांधी? ये बहुत बड़ा सवाल है।
अब आपको एक सवाल और बताता हूँ। एक ये सवाल ये कि क्या राहुल गांधी वाकई में अध्यक्ष पद के लायक भी हैं? क्योंकि जिस तरह से आज जिस नज़रिए से लोग राहुल गांधी को देख रहे हैं, एक्चुअल में वो हकीकत नहीं। हकीकत मैं आपको बताता हूँ कि राहुल गांधी का जो वजूद है, राहुल गांधी का वैल्यू और कब से बढ़ा है। लोगों को लगा कि क्यों, लोगों के साथ साथ यूथ congress को भी क्यों लगा कि आखिर ये congress के अध्यक्ष पद के लिए राहुल गांधी ही परफेक्ट हैं। आइए आपको बताता हूँ इस सवाल का जवाब। देश में किसान आंदोलन चल रहा है। आपने देखा कि नौ महीना होने के बाद भी मोदी सरकार ने इनकी मांगों को पूरा नहीं किया। यही वजह है कि जब देश में एक तरफ संसद चल रहा था तो दूसरी तरफ किसानों का भी संसद चल रहा था जंतर मंतर पर। चौदह विपक्षी दलों के नेता संसद किसानों के आंदोलन में आए। किसान का संसद चल रहा था एक तरफ, तो राहुल गांधी, शिवसेना के सांसद संजय, शिवसेना के सांसद संजय संजय राउत, आरजेडी के सांसद बहुत सारे जो है मनोज झा जी, बहुत सारे चौदह विपक्षी दल के नेता आए। मैं वहाँ भी कवर कर रहा था, मुलाकात हुई, बातचीत हुई। अब वहाँ भी आकर राहुल गांधी को ही जो सबसे पहले जो है मौका दिया गया, यानी वो उनको लीड कर रहे थे, उनके प्रभारी थे, तमाम नेताओं के प्रभारी थे। वहाँ पर राहुल गांधी ने वही कहा, महंगाई, बेरोजगारी, जिस तरह से किसानों को नज़रअंदाज किया जा रहा है, तो शायद ये लगा कि हर जगह पे congress राहुल गांधी ही आगे रहते हैं, वो कवर करते हैं और वो सबसे पहले उन मुद्दों को उठाते हैं जो लोगों से जुड़े हुए होते हैं। यही वजह है कि अब यूथ congress को लग गया कि राहुल गांधी ही congress पार्टी की नैया को पार करा सकते हैं। अब वो तब जब वो अध्यक्ष पद पर रहेंगे। अब देखना होगा कि राहुल गांधी इस इन तमाम सवालों का जवाब कैसे देते हैं। यूथ congress ने जो पास किया है प्रस्ताव, उस पर उनकी क्या रहती है, और क्या वाकई में राहुल गांधी अध्यक्ष पद, पद के लिए तैयार होंगे, ये बहुत बड़ा सवाल रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS। नमस्कार।